Learn easy. Subscribe Learn Easy channel. Welcome to learn easy channel. आज की कक्षा में हम गुण संधि के बारे में पढ़ेंगे, तो आइए देखते हैं।
स्वर संधि का दूसरा प्रकार है गुण संधि। तो आइए गुण संधि के बारे में जानते हैं। इसमें अ या आ का की संधि जब ई और ई पहला वर्ण का अंतिम अक्षर अ या आ हो और दूसरा दूसरे शब्द का पहला वर्ण ई या ई हो तो वो मिलकर ए बन जाता है। इसी प्रकार से जब संधि हम करते हैं तो पहले शब्द का आखिरी वर्ण आ है और दूसरे शब्द का जो पहली मात्रा या कहें पहला वर्ण उ है तो वो ओ बन जाता है। या इसी तरीके से अ या आ अगर पहले वर्ण का आखिरी है और दूसरे दूसरा वर्ण जो है वो री से शुरू है तो वो अर बन जाता है। तो इनको हम चलिए उदाहरणों द्वारा समझते हैं तो ये आपको और अच्छे से समझ आ जाएगा। आइए देखते हैं अ, आ और ई ई इनमें संधि करने पर किस प्रकार से ए आता है, कुछ उदाहरणों द्वारा देखते हैं। अब यहाँ देखो नर प्लस इंद्र, नर के साथ जब इंद्र हमने शब्द जोड़ा, पहला शब्द का अब देखते हैं पहले शब्द में अ आ रहा है, यहाँ पे नर अ है हमारा यहाँ और यहाँ है ई, अ और ई जुड़कर ए बनेगा तो ये क्या बन जाएगा, किस तरीके से इसको लिखेंगे, न र और इस ए की मात्रा इस प्रकार से आ जाएगी न रे, और ये बिंद, ये जो अंक की बिंदी है ये यहाँ पर आ जाएगी और ये इस तरीके से नरेंद्र आ जाएगा। इस इनको दो, दोनों को जोड़ेंगे तो वो इस तरीके से जुड़ेगा। अब यहाँ देखो इसी प्रकार से ज्ञान, यहाँ अ है और यहाँ ई है, दोनों को जब हम जोड़ेंगे तो ज्ञा ने द्र ये इस तरीके से बन जाएगा। यहाँ दोनों को जोड़ा और ए की मात्रा लग गई। यहाँ आपने लिखा हुआ है अ के साथ ई या आ के साथ ई, इनको हम जोड़ेंगे, इनकी संधि करेंगे तो संधि के बाद जो विकार उत्पन्न होगा वो ए होगा। इसी तरीके से यहाँ आ स्वर है, यहाँ ई है और आ और ई को मिलाने के बाद भी ए ही आएगा। तो इनको किस प्रकार से जोड़ेंगे देखते हैं। य था, अब यहाँ देखो आ और ई मिलके ए हो गया, तो कैसे ये थ के साथ में अब हमने क्या जोड़ना है, ए जोड़ना है, तो ये क्या बन जाएगा, य थे श ट, इन इस हमने यहाँ पे इसको हटाया और यहाँ आ को हटाया, यहाँ ई को हटाया, दोनों को हटा के क्या बन गया हमारा, ए बन गया। तो ए की हमने मात्रा लगा दी, य थ फिर ए और ये श और ट, ये इसी तरीके से आ जाएगा, तो क्या बन जाएगा, यथेष्ट। इसी तरीके से सुरेश को जब ये सुर प्लस ईश जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा, सुरेश। यहाँ अ और ई, यहाँ है अ और यह है यहाँ पे ह्रस्व ई, दीर्घ ई है, ठीक है, यहाँ पे अ है और यहाँ दीर्घ ई, दोनों मिलके क्या बन गया, ए। तो सु र के साथ में अब यहाँ पर आ जाएगा ए और श, सुरेश। इसी प्रकार से गण प्लस ईश, यहाँ न और ई, यहाँ न का अ है और यहाँ ई है, तो दोनों को मिला के क्या बन जाएगा, ए बनेगा। तो इसको जोड़ेंगे हम ग न और ये दोनों जो मिलके क्या बन गया, ए मिल गया, तो ए की यहाँ पे मात्रा आ गई और श। तो हमें ध्यान ये रखना है कि पहले वर्ण में हमें देखना है कि पहले वर्ण का अंतिम अक्षर क्या है, पहले वर्ण का अंतिम वर्ण जो है वो क्या है, तो उस वर्ण का वर्ण में और जो दूसरे अक्षर, जो दूसरा शब्द है हमारा उसका पहला वर्ण, उन दोनों को हमने देखना है और उनकी संधि करनी है। तो इसी तरीके से देव और इंद्र, यहाँ पहले शब्द का हमारा आखिरी वर्ण है अ, यहाँ पे अ की साउंड आ रही है और यहाँ ई है, तो जब इन दोनों को हम जोड़ेंगे अ और ई को, फिर ए बन जाएगा। तो इसको किस तरीके से जोड़ेंगे, दे वे, और यहाँ बी, यहाँ जो है ई अंक की बिंदी है तो यहाँ अंक की बिंदी आ जाएगी और द्र, ये बन जाएगा देवेंद्र। इसी तरीके से अ और ई, अ और ई मिलके ए बन जाएगा, तो यहाँ न र फिर ए बन गया हमारा और श, नरेश। इसी तरीके से आ और ई, अब इसको जोड़ेंगे, यहाँ देखो पहले वर्ण का, पहले शब्द का अंतिम वर्ण है आ, आ के साथ में हमने ई जोड़ा, ठीक है, यहाँ दीर्घ आ और दीर्घ ई दोनों दीर्घ हैं, तो क्या बन जाएगा, ए बन जाएगा। कैसे, लंग ल हुआ और फिर क के साथ में हमने ए की मात्रा लगा दी, लंग के श, लंकेश, ये इन दोनों को जोड़ने पर लंकेश आ जाएगा। यहाँ से ई हट जाएगी और यहाँ से आ हट जाएगा। इसी तरीके से यहाँ देखो आ है हमारा और यहाँ ई है, ये हमारा दीर्घ आ है और यहाँ ये दीर्घ स्वर है, ये भी दीर्घ स्वर है, दोनों दीर्घ स्वर मिलके क्या बनेगा यहाँ पर, फिर ए बन जाएगा। तो म ह, अब इन दोनों को हटा के हमने क्या लगा दिया, ए की मात्रा लगा दी और श, महेश। इसी तरीके से यहाँ पर आ और ई, इनको जोड़ेंगे हम, म हे, और ये अंग की बिंदी है, अंद्र, महेंद्र। इसी तरीके से यहाँ पर आ है और यहाँ ई है, ठीक है। यहाँ पर दीर्घ दीर्घ है, यहाँ भी दीर्घ है, तो दोनों मिलके ए बन रहे हैं। तो रा जे श, ये बन जाएगा राजेश। तो देखा बच्चों आपने किस तरीके से ये पहले शब्द को और दूसरे शब्द को जोड़कर एक नया शब्द हमारे सामने आ रहा है, नया, और किस प्रकार से आ रहा है, ये अब ये संधि करने से नया शब्द निकल कर आ रहा है। तो आइए अब हम अ, आ और उ, ऊ को जोड़ने के बाद किस प्रकार से ओ विकार उत्पन्न होता है वो देखते हैं। अब देखते हैं कि अ और उ के साथ संधि, आ की उ के साथ संधि, इन सब के एक दूसरे के साथ संधि करने पर ओ किस प्रकार से आता है, इन उदाहरणों द्वारा समझने का प्रयास करते हैं। अब यहाँ देखो पर और उपकार, और यहाँ पे देखो पर के साथ में अ की आवाज़ आ रही है, यहाँ पर अ है और यहाँ उ है। अ और उ दोनों की संधि करने पर जब पहले वर्ण का अंतिम अक्षर हमारा जो है अ होगा और दूसरे शब्द का पहला हमारा वर्ण उ है, तो उन दोनों के की जब संधि होगी तो ओ आएगा। ठीक है, ये ये नियम है, ये जो हमें याद रखने हैं। ठीक है, अब इनको किस प्रकार से हम इनको जोड़ेंगे, प र, अब यहाँ देखो ये र के साथ अ के साथ उ, अ के साथ उ किया जोड़ा हमने तो ओ आया, तो यहाँ पर ओ की मात्रा लग जाएगी। तो प रो और आगे का शब्द जो है वो उसी प्रकार से लिखेंगे हम, प का र, परोपकार। अब यहाँ देखो सूर्य, अ और उ, अ और उ को जोड़ने पर भी ओ आएगा, तो किस तरीके से इसको जोड़ेंगे हम, सु र। अब यहाँ देखो सूर्य उदय, सूर्य ओ की आवाज ओ हम लगाएंगे इसके साथ में, तो किस तरीके से लगाएंगे ये सूर्योदय, ये इस प्रकार से लगाया जाएगा। ये र की मात्रा जो है यहाँ ओ के साथ लग जाएगी, तो ये सूर्योदय बन जाएगा। अब यहाँ सूर्य उष्मा, यहाँ अ है यहाँ उ है, अब ओ किस प्रकार से इसको परिवर्तन होगा यहाँ पर, सु र्यो। अब यहाँ देखो सूर्यो श्मा, इस तरीके श मा, ये इस तरीके से लिखा जाएगा सूर्योष्मा। इसमें ओ भी आ गया और ये जो र है हमारा वो यहाँ पर आ जाएगा, तो सूर्योष्मा इस प्रकार से लिखा जाएगा। अब यहाँ देखो जल ऊर्मी, यहाँ अ है यहाँ उ है, ज लो, यहाँ ओ बन जाएगा, ठीक है। ल के साथ ओ की मात्रा लग जाएगी और यहाँ पे उर्मी आ जाएगा, जलोर्मी। इसी तरीके से आ और उ दोनों को जोड़ेंगे तो भी ओ आएगा। म, हो, इस तरीके से लिखेंगे महोर्जी, ठीक है, म, हो और जी, ये इसका जो विकार उत्पन्न होगा वो इस प्रकार से होगा। अब यहाँ देखो पुरुष उत्तम, अब यहाँ यहाँ अ है, यहाँ उ है, तो दोनों को जोड़कर ओ बनेगा, तो वो किस प्रकार से लिखा जाएगा? पुरुषोत्तम, श के साथ ओ की मात्रा लग जाएगी और तम इसी तरीके से आ जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा? पुरुषोत्तम। इसी तरीके से आ और उ, महा और उदय दोनों को जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? म, हो, द, य, महोदय। यहाँ पर हमने अ, यहाँ आ है हमारा, ठीक है, और उ, आ और उ को जोड़ने पर भी ओ आया। अब यहाँ देखो, यहाँ भी आ है, यहाँ उ है, आ और उ उसको भी जोड़ेंगे तो भी हमारा ओ ही आएगा। तो यहाँ पे गंगा, गंगा और उर्मी, तो इनको जोड़ेंगे, गंग, आ जो है हमारा ओ में बदल जाएगा यहाँ पर, और उर्मी, गंगोर्मी, ठीक है। अब यहाँ देखो महा उत्सव, महा और उत्सव, आ और उ, ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा? महोत्सव। जैसे यहाँ महा और उदय जोड़कर हमने महोदय बनाया था, इसी तरीके से महा और उत्सव जब जुड़ेंगे तो ये क्या बन जाएगा? महोत्सव। यहाँ आ और उ दोनों हटा के हमने ओ लगा दिया, महोत्सव। अब यहाँ देखो अ, बाल, अ और उ ये दोनों भी जुड़ेंगे तो क्या बन जाएंगे? ओ बन जाएंगे। तो ये क्या बन जाएगा? बाल प्लस उपयोगी, बालोपयोगी, बालो प यो गी। तो है ना आसान बच्चों ये संधि करना। आ, हम बस हमें ये ध्यान रखना है कि यहाँ जो ह्रस्व अ है या दीर्घ अ, दीर्घ आ है और या ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर, इनको मिलाने पर पहले यहाँ पर ई और ई का हमने आ, को जोड़ा था, अब यहाँ उ और उ को जोड़ा तो ये ओ हो गया। और पहले हमने ई और ई को जोड़ा था तो ए जोड़ा था, अ और आ के साथ में ई और ई का मिलान हुआ था तो ए आया था। यहाँ पर अ और आ के साथ उ और उ का मिलान हुआ तो ओ आया। पर ध्यान ये रखना है कि पहले वर्ण का अंतिम अक्षर इन दो इन दोनों में से कोई होना चाहिए और दूसरे शब्द का पहला वर्ण इन दोनों में से होना चाहिए, तो ये विकार जो उत्पन्न होगा वो ओ होगा। आइए अब देखते हैं कि अ और आ का जब हम पहले वर्ण में जो अ और आ हो अंतिम वर्ण और दूसरे वर्ण का पहला अक्षर हमारा री हो तो वो किस प्रकार से जुड़कर अर बन जाता है, आइए उदाहरण द्वारा देखते हैं। अ और आ के साथ जब री मिलता है तो क्या विकार उत्पन्न होता है। अब यहाँ देखो राज और यहाँ ऋषि लिखा हुआ है, तो राज, अब इसको हम जोड़ेंगे तो राजश्री बन जाएगा इस तरीके से, राज श्री, तो ये हमारा राजश्री हो गया। अब यहाँ देव और ऋषि, ये इसको मिलाएंगे तो देवश्री, देव, ये इस तरीके से जुड़ जाएगा ये। इसी तरीके से सप्त और ऋषि ये मिलके क्या बन जाएगा, यहाँ पर भी सप्त, सप्त और फिर ये श्री, इस तरीके से। महा और महा के साथ में ये इस तरीके से श्री आ जाएगा, महाश्री। राजा और ऋषि, तो यहाँ अ जो है, यहाँ आ है, यहाँ अ था हमारा, यहाँ आ है, तो आ के साथ भी जोड़ेंगे तो बिल्कुल उसी प्रकार से ही जुड़ेगा ये, तो ये आ जाएगा राज श्री, इस तरीके से। तो देखा बच्चों आपने कि कितना आसान है गुण संधि को जब हम समझ लेते हैं तब, क्योंकि पहला वर्ण और दूसरा वर्ण उनको जोड़ने के बाद जो विकार उत्पन्न होता है बस हमें वो याद रखना है। तीन नियम जो इसके शुरू में हमने बताए थे वो आपको याद रखने हैं कि अ आ के साथ में जब ई ई आएगा तो ए होगा, और अ आ के साथ में उ या उ को जोड़ेंगे तो वो ओ होगा, और ये तीसरा नियम। तो इन तीनों को जब आप अच्छे से याद रखेंगे तो गुण संधि आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगी। तो चलिए बच्चों, आज की कक्षा में इतना ही, अगली कक्षा में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए bye।
Learn easy. Subscribe Learn Easy channel.